स्वास्थ्य संजीवनी। आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है पत्रिका कार्यक्रम स्वास्थ्य संजीवनी। प्रस्तुत करता है शालिनी मित्तल।
कोरोना वायरस से बचाव के जरूरी उपाय। आपस में दो गज की दूरी है जरूरी। अपने हाथों को बार बार साबुन और पानी से धोएं। सामाजिक आयोजनों और भीड़ भाड़ वाले स्थान से दूर रहें और अपनी बारी आने पर वैक्सीन अवश्य लगवाएं।
सामान्यतः पथरी की बीमारी 30 से 40 साल की उम्र में देखी जाती है और महिलाओं की तुलना में पुरुषों में पथरी की समस्या तीन से चार गुना अधिक पाई जाती है। पथरी कारण और उपचार। प्रस्तुत है डॉक्टर निखिल गुप्ता से की गई ये भेंटवार्ता।
आज हमारे साथ स्टूडियो में हैं डॉक्टर निखिल गुप्ता, जो प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी में डॉक्टर आरएमएल हॉस्पिटल में। और डॉक्टर साहब हमें आज जानकारी देंगे पथरी, इसके कारण और इसके उपचार के विषय में। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आकाशवाणी के स्टूडियो में आपका।
नमस्कार।
तो जैसा मैंने श्रोताओं को भी बताया, आज हम बात करेंगे पथरी पर। तो ये बताइए, एक बहुत आम बीमारी होती है और पथरी कहाँ कहाँ होती है शरीर में?
सबसे पहले मैं सभी श्रोताओं को ये बताना चाहूंगा कि हम जो पथरी की बात कर रहे हैं, पेट में पथरी पाई जाती है, ये पथरी मुख्यतः हमारे दो ऑर्गन्स में या दो सिस्टम में या दो शरीर के अंगों में मुख्यतः पाई जाती है, जिसमें से सबसे प्रमुख है गॉल ब्लैडर, जिसको पित्त की थैली भी कहा जाता है, जो लिवर के बिल्कुल नीचे स्थित होता है और ये बहुत कॉमन जगह है, बहुत देखा जाता है, ये मुख्य तौर पे पथरी यहाँ पे हो जाती है। और दूसरी जो मुख्य जगह है वो है किडनी। किडनी और किडनी से जो पेशाब का रास्ता नीचे जाता है, पेशाब की थैली, उसमें पथरी हो सकती है। और हमें ये बात समझना जरूरी है कि ये दोनों जगह बिल्कुल अलग अलग हैं, दो अलग अलग सिस्टम हैं, इसलिए इन दोनों पथरियों के लक्षण, दोनों के वजह, दोनों के उपचार सब अलग अलग है। मरीज अक्सर हमारे पास आता है और कहता है कि पेट में पथरी हो गई है, उसके लिए लेकिन हमको मरीज से बात करनी पड़ती है और समझना पड़ता है कि वो किस प्रकार की पथरी की बात कर रहा है, और फिर जांचें कराकर हमें पता लगाते हैं कि पथरी उसके शरीर के कौन से हिस्से में है।
तो ये भी बताइए कि इसके लक्षण क्या हैं, कैसे वो खुद पहचाने कि उसको ये समस्या है?
बिल्कुल, जैसा कि मैंने बताया, जो पित्त की थैली या जो गॉल ब्लैडर है वो हमारे शरीर के सीधे हाथ की तरफ यानी राइट साइड पे पेट के ऊपर के हिस्से में ये गॉल ब्लैडर होता है, लिवर के बिल्कुल नीचे। तो अगर गॉल ब्लैडर में या पित्त की थैली में पथरी है तो मरीज को दर्द की शिकायत हो सकती है, मरीज को खाना पीना ढंग से हजम नहीं होता, खाने के बाद उल्टियां हो सकती हैं या खाने के बाद ये दर्द बढ़ सकता है। ये पित्त की थैली के मुख्य लक्षण है। और साथ ही ये थैली अगर पथरी अगर सड़क के पित्त के रास्ते में आ जाए तो मरीज को पीलिया भी हो सकता है। जबकि जो गुर्दे की पथरी की अगर हम बात करें तो जैसा कि हम सभी जानते हैं शरीर में दो गुर्दे हैं, दोनों तरफ सीधे और उल्टे हाथ पे, तो ये मरीज को दर्द दोनों तरफ हो सकता है। ये इस पे निर्भर करता है कि पथरी सीधे हाथ पे है या उल्टे हाथ पे है। साथ में उसको पेशाब में जलन, पेशाब में खून आना या पेशाब रुक जाना इस तरह की जो पेशाब की समस्याएं हैं ये भी देखी जा सकती हैं अगर उसके पेशाब सिस्टम में, किडनी में या यूरेटर में पथरी है तो।
जी, तो ये पथरी होती क्यों है, इसका क्या कारण है, क्यों किसी किसी के शरीर में पथरी बनती है?
जैसा कि मैंने बताया कि ये दोनों सिस्टम हमारे अलग अलग हैं, तो उसकी वजह भी इसलिए दोनों की अलग अलग है। अगर हम पहले पित्त की थैली की पथरी की बात करें तो ये मुख्यतः जो है हमारे कोलेस्ट्रॉल अधिक होने की वजह से ये पथरी बनती है, क्योंकि लिवर जो पित्त बनाता है, जिसको हम बाइल बोलते हैं, उसका काम होता है फैट को या कोलेस्ट्रॉल को डाइजेस्ट करना। अगर कोलेस्ट्रॉल का अमाउंट, फैट का अमाउंट हमारे खाने पीने में और पेशेंट की बॉडी में उसका लेवल बढ़ जाता है तो बाइल उसको ढंग से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता और कोलेस्ट्रॉल का कंटेंट या मात्रा बढ़ने से वो पथरी की फॉर्म में आ जाता है। जबकि अगर हम दूसरी प्रकार की पथरी यानी गुर्दे की पथरी की बात करें तो हम ये जानते हैं कि जो गुर्दे जो है हमारे शरीर में, वो हमारे शरीर से सारा टॉक्सिक प्रोडक्ट जो है, जो जहर है, उसको पेशाब के रास्ते बाहर निकालते हैं। तो अगर किसी भी वजह से शरीर में पानी की कमी हो जाए या ये सब जो टॉक्सिक प्रोडक्ट्स हैं इनका अमाउंट बढ़े, चाहे वो यूरिक एसिड है या ट्रिपल फॉस्फेट है, पांच छह तरह की गुर्दे की पथरियां होती हैं। अगर ये किसी वजह से, खाने पीने की वजह से या कुछ आनुवांशिक वजह भी होती है, उसकी वजह से अगर उनकी मात्रा बढ़ती है तो गुर्दे में पथरी होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।
जी, तो आपने ये बताया कि खान पान की वजह से भी ऐसा हो सकता है, तो क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए जिससे कि पथरी ना हो?
बिल्कुल, मैं सभी श्रोताओं को बताना चाहूंगा, जैसे अगर हम पित्त की थैली की बात करें तो नॉर्थ इंडिया यानी कि उत्तर भारत में पित्त की थैली की पथरी सबसे ज्यादा देखी जाती है पूरी दुनिया में। और पित्त की थैली की पथरी की एक कॉम्प्लिकेशन कह लीजिए, अगर बहुत लंबे समय तक वो रहती है तो पित्त की थैली में कैंसर को भी जन्म दे सकती है। और पित्त की थैली का कैंसर जो है दुनिया में सबसे ज्यादा हमारे देश में, हमारे नॉर्थ इंडिया में देखा जाता है। अब खाने पीने की वजह की बात करें तो ये देखा गया है कि हमारा जो इस तरफ का उत्तर भारत का जो खाने पीने की शैली है, खाने में वसा, तेल, घी, मसालों का उपयोग ज्यादा किया जाता है, तो ऐसी आशंका व्यक्त की जाती है कि शायद ये सारी वजह जो है ये पित्त की थैली में पथरी के होने के लिए जिम्मेदार है।
जी,
इसलिए सभी श्रोताओं से मेरी ये विनती रहेगी कि खाने पीने में वो ध्यान रखें, तेल और वसा का जितना सेवन कम हो सके उतना अच्छा है। और गुर्दे की पथरी की बात करें, पानी का उपयोग ज्यादा से ज्यादा करें, दिन में कम से कम तीन से चार लीटर पानी जरूर पिए, शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। साथ ही अगर जिन श्रोताओं को पथरी की शिकायत है, कभी भी उनको पेशाब में पथरी दिखाई देती है तो उस पथरी की जांच जरूर करें, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि गुर्दे की पथरी चार पांच अलग अलग तरह की होती है, तो एक बार पता चल जाए उनकी पथरी किस तरह की है, फिर उनके डॉक्टर उनको उसी तरीके से सलाह देंगे कि क्या क्या खाना है और क्या क्या अवॉइड करना है।
जी, ये बताइए कि अगर किसी को पथरी हो जाती है, चाहे वो गॉल ब्लैडर की हो या किडनी की हो, तो उसे क्या-क्या परेशानियां हो सकती हैं?
पहले तो मरीज को पेट में दर्द हो सकता है, जैसे मैंने बताया पेट में दर्द हो सकता है अगर पित्त की थैली में पथरी है, या पथरी सड़क के नीचे आ जाए तो उसको पीलिया हो सकता है, बुखार हो सकता है। इसी तरीके से गुर्दे की पथरी की वजह से उसको पेशाब करने में दिक्कत हो सकती है, पेशाब में जलन, पेशाब में इन्फेक्शन, खून आना, पेशाब रुक जाना, ये सारी समस्याएं हो सकती हैं। और मरीज अगर अपने लक्षणों को बहुत लंबे समय तक नजरअंदाज करता है तो जैसे मैंने बताया, पित्त की थैली की पथरी बहुत लंबे समय तक रहे तो पित्त की थैली में कैंसर की शुरुआत हो सकती है, या पेनक्रियाज नाम का एक ऑर्गन होता है उसमें भी खराबी हो सकती है, मरीज को पेनक्रियाटाइटिस हो सकता है।
जी जी।
ऐसे ही अगर गुर्दे की पथरी है, लंबे समय तक रहे तो गुर्दा खराब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर पेशाब का रास्ता रोक ले तो गुर्दा फूलना शुरू हो जाता है और गुर्दा खराब हो सकता है, जो फिर कभी ठीक होना मुश्किल हो जाता है। इसलिए सभी श्रोताओं से मैं यही कहूंगा, अगर इस तरह का कोई भी लक्षण किसी भी मरीज में है तो उसे नजरअंदाज ना करें और अपने नजदीक के डॉक्टर से उसके लिए संपर्क करें और अपनी जांचें कराएं।
तो डॉक्टर साहब, हमने ये सुना है कि इसका इलाज सिर्फ यही होता है कि वो पथरी को निकाल दिया जाता है, चाहे उसको किसी भी तरह से, चाहे ऑपरेट करो या लेप्रोस्कोपी जैसी टेक्निक आ गई है, तो क्या यही एक इलाज है इसका, कुछ और भी किया जा सकता है?
बिल्कुल, अगर पथरी पित्त की थैली में है तो उस केसेस में हम पूरी पित्त की थैली को ही निकालते हैं, चाहे वो चीरा लगा के निकालें ओपन तरीके से, या आजकल मोस्टली हम लेप्रोस्कोपी से करते हैं जिसमें छोटे-छोटे चीरे लगाए जाते हैं और पित्त की थैली को निकाल दिया जाता है, जिससे कि दोबारा पथरी बनने की संभावना खत्म हो जाती है। लेकिन अगर पथरी गुर्दे में है तो ऐसे केस में हम ऑपरेशन करके पथरी को निकालते हैं और फिर मरीज को हम बाकी सलाह देते हैं जिससे कि उसको पथरी ये दोबारा आगे ना बन सके।
जी, तो पथरी को कैसे बनने से रोका जाए, ये बहुत जरूरी हो जाता है जानना, क्योंकि पथरी बन रही है शरीर में, इसका तो बाद में पता चलता है कि दर्द हुआ या कोई लक्षण दिखा और डॉक्टर ने बताया कि आपको पथरी हो गई। क्या पहले से पथरी ना हो उसके रोकथाम में कुछ किया जा सकता है?
उसके लिए जैसे मैंने बताया कि मरीज को अपने खाने पीने की आदतों में बदलाव करना चाहिए, खाने में तेल घी की मात्रा कम करके, मसालों की मात्रा कम करके पित्त की थैली में पथरी होने की संभावना को कम किया जा सकता है। इसी तरीके से पानी का अधिक मात्रा में उपयोग करके हम पित्त की गुर्दे की पथरी को होने की संभावना को कम कर सकते हैं। अगर कभी एक बार गुर्दे में पथरी हो जाए और उसका ऑपरेशन हो तो ऐसे केसेस में हम उस पथरी को जांच के लिए भेजते हैं, ये देखने के लिए कि वो किस चीज की बनी है। अगर यूरिक एसिड की बनी है तो जिन जिन चीजों में यूरिक एसिड पाया जाता है हम मरीज को उसका उपयोग कम करने की सलाह देते हैं। तो ऐसे ही डिपेंडिंग अपॉन कि पथरी का कॉम्पोजिशन क्या है, वो किस चीज की बनी है, हम मरीज को खाने पीने की सलाह दे सकते हैं जिससे कि भविष्य में होने की संभावनाएं कम हो जाए। कभी कभी कुछ जन्मजात भी ऐसी वजह होती है जिसकी वजह से पेशाब के रास्ते में हम कहते हैं पार्शियल रुकावट सी देखी जाती है। अगर ऐसा कुछ होता है तो पथरी के साथ साथ ही उस चीज का भी ऑपरेशन कर दिया जाता है जिससे किसी भी तरह की रुकावट ना हो और पथरी बनने की संभावना कम हो जाए।
साइज मैटर करता है क्या पथरी का, कि इसको निकलवाने के लिए क्या साइज देखा जाता है, या आप ये एडवाइस करेंगे कि कोई भी पथरी हो निकलवा देनी चाहिए?
जैसे कि मैंने प्रोग्राम की शुरुआत में बताया था कि पथरियों के जो दो अलग अलग जगह हैं और दोनों का लक्षण और उपचार अलग अलग है।
जी।
पित्त की थैली में अगर पथरी है तो उसका साइज या उसका नंबर हमारे लिए मैटर नहीं करता, चाहे पथरी एक हो या दस हो, साइज चाहे एक मिलीमीटर हो चाहे एक सेंटीमीटर हो, हमें पूरी पित्त की थैली निकालनी पड़ती है क्योंकि वो खराब हो जाती है पथरी की वजह से। लेकिन अगर पथरी गुर्दे में है तब कितनी है, उनका साइज कितना है, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। ये आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, क्योंकि अगर छोटी पथरी है चार पांच एम एम तक की तो वो नॉर्मली पानी के अधिक उपयोग से, पेशाब के प्रेशर से उसके निकलने की संभावना ज्यादा होती है। छह सात एम एम तक की हम उम्मीद कर सकते हैं कि वो निकल जाती है। लेकिन अगर पथरी का साइज उससे बड़ा है या वो रुकावट कर रहा है, कहीं फंस गया है और उसे पीछे के रास्ते में सूजन है, किडनी में सूजन आ गई है, तो ऐसे केसेस में छोटी पथरी में भी कई बार ऑपरेशन करना पड़ जाता है। तो मरीजों को तो मेरी सलाह यही रहेगी कि वो अपना घर पे खुद इलाज ना करें और डॉक्टर की सलाह लें, और अगर डॉक्टर उनको बोलता है कि पथरी छोटी है और दवाइयों से निकल सकती है तो उसकी सलाह का पालन करें। पर हाँ, छोटी पथरियों के निकलने की संभावना जरूर रहती है डॉक्टर की देखरेख में।
जी डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आपने ये बताया कि गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन है, पित्त की थैली की अगर पथरी है, तो वो पूरी ही निकालनी पड़ती है। तो ऐसा तो नहीं होता कि उसको निकालने के बाद मरीज को कुछ और कमजोरी आए या पाचन में कुछ समस्या आए?
नहीं, देखिए, गॉल ब्लैडर का हमारे शरीर में बहुत ही लिमिटेड यूज है। वो सिर्फ बाइल को कुछ समय के लिए स्टोर करने के काम आता है और जैसे ही मरीज कुछ खाते पीते हैं हम लोग, तो वो गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट करता है और वो पित्त सारा हमारी आंतों में आ जाता है। पथरी होने के बाद वैसे भी गॉल ब्लैडर या पित्त की थैली जो है वो खराब हो गई है, वो अपना काम नहीं कर रही है और सिर्फ दर्द ही कर रही है। तो गॉल ब्लैडर को निकालने से भी मरीज की दैनिक चर्या में, उसके खाने पीने में, उसकी जीवन शैली में किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं आता और वो अपना सभी कार्य हर प्रकार का, रोजमर्रा का, ऑफिस का, खाने पीने का, हर तरह का काम पहले की तरह ही कर सकता है और इससे उसकी दैनिक चर्या में कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी, तो डॉक्टर साहब, बहुत सारी बातें आज आपने हमें बताई विस्तार से, पथरी क्यों होती है, इसका क्या उपचार है, कहाँ कहाँ ये शरीर में हो सकती है और इसके अलावा लक्षण पर भी हमने बात करी, पथरी के कारण क्या परेशानियां हो सकती हैं। कुछ ऐसी बात जो अभी हमारे बातचीत में शामिल नहीं हुई हो लेकिन आप श्रोताओं को जरूर बताना चाह रहे हो तो बताएं।
मैं सभी श्रोताओं को बताना चाहूंगा कि जो हमने देखा है कि मरीज कई बार हमारे पास बहुत लेट आता है, उससे हम बात करते हैं, पूछते हैं तो वो कहता है कि मुझे सात आठ साल से दर्द रहता है पेट में, और उसने जांचें भी करवा ली थी, उसको पथरी का पता भी था, तब भी किसी अननोन रीजन से कह लीजिए या ऑपरेशन के डर की वजह से वो डॉक्टर के पास आने में, इलाज कराने में थोड़ा डरता है। तो आपके माध्यम से मैं सभी श्रोताओं को यही कहना चाहूंगा कि आज के समय में हमारे पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है, लेप्रोस्कोपी है, जिसमें गॉल ब्लैडर का ऑपरेशन, पित्त की थैली का ऑपरेशन बहुत ही सुरक्षित हो गया है। मरीज को सिर्फ चौबीस से छत्तीस घंटे अस्पताल में रुकना पड़ता है और लेप्रोस्कोपी में हम सिर्फ तीन से चार छोटे छोटे एक एक सेंटीमीटर के, आधे आधे सेंटीमीटर के कट लगाते हैं और उससे ही सारी ऑपरेशन की प्रक्रिया निपट जाती है और मरीज आठ दस घंटे में ही खाना पीना शुरू कर देता है और चौबीस घंटे के अंदर उसकी छुट्टी भी हो जाती है। तो मेरी सभी श्रोताओं से यही अपील है कि अगर उनको इस तरह के कोई भी लक्षण है तो अपने डॉक्टर से मिलें और ये जांचें कराएं, और अगर जांचों में पथरी आती है तो वो देरी ना करें, घबराएं ना, इसका इलाज कराएं। इसका पूरा इलाज संभव है और उसके बाद वो बिल्कुल अपनी जिंदगी बिना किसी लक्षण के, बिना किसी दिक्कत के निकाल सकते हैं।
चलते चलते एक प्रश्न और जहन में आ रहा है डॉक्टर साहब, क्या एक बार जब पथरी हो जाती है और निकाल दी जाती है, क्या ये दोबारा भी हो सकती है?
जरूर। बिल्कुल, अगर वो वजह जिनकी वजह से पथरी पहली बार में बनी थी, अगर वो सारी वजह वैसे ही रहती हैं, चाहे वो हम खाने पीने की बात करें, चाहे बार बार इन्फेक्शन की बात करें, या रास्ते में कहीं रुकावट थी जो पहले समय जांचों में नहीं आई, अगर ये सारी वजह हैं तो मरीज को पथरी दोबारा भी हो सकती है। इसीलिए जब भी हम इस तरह के मरीज हमारे पास आते हैं, हम उनका इलाज करते हैं, तो हम उनको सलाह भी देते हैं, उनको पूरा बताते हैं किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उनको, जिससे पथरी दोबारा होने की संभावना कम हो जाए।
यानी अगर एक बार उनके शरीर में पथरी बन गई है, वो जरूर आगे भी ध्यान रखें, उसको निकलवाने के बाद भी अपने खान पान पर, अपने जीवन चर्या पर जरूर ध्यान दें, जिससे कि वो दोबारा ना हो सके।
खासतौर पर हम गुर्दे की पथरी की बात कर रहे हैं, क्योंकि पित्त की थैली का जैसे मैंने बताया उसको निकाल देते हैं तो दोबारा होने की संभावना खत्म हो जाती है, लेकिन गुर्दे की पथरी जरूर जिसको एक बार हुई है उसको बार बार भी हो सकती है, इसीलिए उसको इन सभी बातों का ध्यान रखना जरूरी है।
जी। जी। रखना जरूरी है। तो आज हमने पथरी के कारण और उसके उपचार पर बातचीत करी। हमारे साथ डॉक्टर निखिल गुप्ता जुड़े, जो प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी में डॉक्टर आरएमएल अस्पताल में। डॉक्टर साहब, आपने समय निकाला, स्टूडियो में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे साथ और श्रोताओं के साथ साझा करी, इसके लिए हम आपके आभारी हैं।
शुक्रिया, धन्यवाद।
हमें फीडबैक लिखने के लिए नोट करिए हमारी ईमेल आईडी health A I R Delhi at Gmail dot com. इसी के साथ आज की स्वास्थ्य पत्रिका स्वास्थ्य संजीवनी समाप्त होती है। नमस्कार।
अभी आप पत्रिका कार्यक्रम स्वास्थ्य संजीवनी सुन रहे थे। सहयोग था केशव और जाकिर का और प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।